नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका S S software and service में। मैं शाहरुख आपका दोस्त आज लेकर आए एक नया टॉपिक जिसके अंदर आज हम आपके साथ बात करेंगे चेंज Financial Year. आज के सेशन में हम आपको बताएंगे कि अगर आपको अपने Busy Software में Financial Year को चेंज करना है तो आप उसे किस तरीके से चेंज कर सकते हैं। साथ साथ इससे रिलेटेड और भी बहुत सारी बातें हम आज आपके साथ इस सेशन में डिस्कस करेंगे, जैसे कि Financial Year चेंज करने के बाद क्या-क्या दिक्कतें आती हैं, Financial Year अगर गलत बन जाता है तो उसे डिलीट कैसे किया जाता है, अगर हमें फाइनेंशियल को ईयर वाइज अलग-अलग कंपनी बनानी है तो वो कंपनी हम कैसे बना सकते हैं। तो ये सारे टॉपिक आज हम आपके साथ इस सेशन में कवर करने जा रहे हैं। तो आज का सेशन आप लोग के लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हमारी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें, ताकि हम जो भी वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना टॉपिक। इसके लिए सबसे पहले मैं अपने Busy Software को ओपन कर लेता हूं। यहाँ से मेरा Busy Software ओपन हो गया। उसके बाद आपको ओपन कंपनी पे जाना है और जैसे ही आप ओपन कंपनी पर जाएंगे तो जो भी आपकी कंपनी का नेम होगा वहां पर आपको शो हो जाएगा। अब बस आपको अपनी कंपनी को ओपन करना है। लेकिन मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग अपनी कंपनी में Financial Year चेंज करने जा रहे हैं तो सबसे पहले आप अपनी कंपनी का बैकअप ले लें। बैकअप लेने के लिए आप क्या कर सकते हैं, जिस लोकेशन से ये आपकी कंपनी चली उस लोकेशन के पूरी कंपनी को कॉपी करके एक डिफरेंट फोल्डर के अंदर आप पेस्ट कर दें। जैसा कि आप देख सकते हैं जो मेरी कंपनी चल रही है वो C drive user admin desktop change Financial Year नाम के फोल्डर से चल रही है। तो मैं क्या करूंगा, इस फोल्डर के अंदर जितनी कंपनी होगी उसे कॉपी करूंगा और एक नया फोल्डर बनाकर पेस्ट कर दूंगा। इसके लिए मैं क्या करता हूं, उस लोकेशन को ओपन कर लेता हूं। ये देखिए मैंने वो लोकेशन ओपन कर ली है। उसके बाद आप सिंपली इस पूरी कंपनी को, यहाँ पर जितनी भी आपकी कंपनी हो सभी कंपनी को आप कॉपी करें और एक नया फोल्डर बनाकर उसके अंदर अपनी कंपनी को पेस्ट कर दें। तो मैं यहाँ से एक नया फोल्डर बनाकर अपनी कंपनी को पेस्ट कर देता हूँ। देखिए Financial Year चेंज करने से पहले हम बैकअप इसलिए लेते हैं कि अगर Financial Year चेंज करते वक्त कोई भी प्रॉब्लम आती है, जैसे मान लो आप किसी डेस्कटॉप सिस्टम पे काम कर रहे हो और रिसेंटली लाइट चली जाती है, तो आपने जो Financial Year बना रहे हो और प्रॉपर तरीके से नहीं बनेगा और आपकी कंपनी में एरर आ जाएगा। लेकिन अगर आपने बैकअप ले रखा होगा तो आपका data हमेशा सिक्योर रहेगा। इसलिए आपको Financial Year चेंज करने से पहले आपको अपना बैकअप लेना है। जब आपका बैकअप हो जाए उसके बाद अपनी कंपनी को आप ओपन करें। मैं यहाँ से अपनी कंपनी को ओपन कर रहा हूँ। तो जो भी आपका यूजर नेम है वो टाइप कर रहे हैं, जो भी आपका पासवर्ड है आप वो टाइप कर दें और इंटर मार के सिंपली ओपन बटन पर क्लिक करें। जैसे ही आप ओके बटन पर क्लिक करेंगे आपकी कंपनी ओपन हो जाएगी और कंपनी ओपन हो जाने के बाद आपको एडमिनिस्ट्रेशन में आना है और उसके बाद आपको मिलेगा चेंज Financial Year.
लेकिन Financial Year चेंज करने से पहले हमारी आपसे एक और रिक्वेस्ट है कि आपको क्या करना है, अपनी कंपनी को अपडेट मास्टर बैलेंस को चलाना है। उसके लिए आप क्या करोगे, हाउस कीपिंग के अंदर आएँगे। हाउस कीपिंग के अंदर आपको मिलेगा अपडेट मास्टर बैलेंस। सर ये अपडेट मास्टर बैलेंस क्या होता है? कई बार ऐसा होता है कि Busy किसी कैलकुलेशन को परफॉर्म नहीं कर पाता या आपने कोई काम किया वो प्रॉपर तरीके से Busy के अंदर नहीं दिख रहा, तो उसे हम क्या करते हैं, अपडेट मास्टर बैलेंस पर क्लिक कर देते हैं, जिससे Busy में कोई भी अगर कैलकुलेशन परफॉर्म नहीं हो पाई है तो उससे हो जाती है। इसलिए हम Financial Year चेंज करने से पहले अपडेट मास्टर इसलिए चलाते हैं कि अगर Busy के अंदर कोई भी कैलकुलेशन परफॉर्म नहीं हो पाई तो Busy उसे कैलकुलेशन सही से परफॉर्म कर दे और उसके बाद जब हम Financial Year चेंज करेंगे तो हमें कोई दिक्कत नहीं मिलेगी। अदरवाइज होता क्या है कि जब आप Financial Year क्रिएट करते हो तो जो आपके इस कंपनी के क्लोजिंग बैलेंस हैं वो नेक्स्ट Financial Year में जब वो ओपनिंग बनते हैं तो प्रॉपर तरीके से नहीं दिखते। इसलिए हम सिंपली अपडेट मास्टर बैलेंस पर क्लिक करेंगे और आपको ओके बटन पर क्लिक कर देंगे और जैसे ही आप ओके बटन पर क्लिक करेंगे आपका फाइनेंशियली आपका मास्टर अपडेट होना शुरू हो जाएँगे। उसके बाद आपको सिंपली ओके बटन पर क्लिक करना है। जब ये सारा काम आप कर लेंगे तो उसके बाद आपको आना है एडमिनिस्ट्रेशन और यहाँ पर आपको मिलेगा change financial year. Change financial year पे आने के बाद आपको यहाँ से मिलेगा New Year फ्रॉम 1/4/2022। बस आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक मैसेज आएगा क्रिएट New Financial Year. आपको सिंपली ओके बटन पर क्लिक करना है और जैसे ही आप ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो सबसे ऊपर लिखा आएगा create New Financial Year from 1/4/2022। अगर आप स्टार्ट बटन पर क्लिक करेंगे तो आपकी कंपनी का Financial Year बनना स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप कंपनी का Financial Year क्रिएट कर रहे हैं तो हो सकता है कि आपका data अगर ज्यादा होगा तो उसे क्रिएट होने में बहुत ज्यादा समय लग जाएगा। लेकिन आप चाहते हैं कि सर मेरी कंपनी का काम भी ना रुके और मेरा Financial Year भी क्रिएट हो जाए, तो उसके लिए आपको क्लिक करना होगा create New Financial Year, do not carry balance. इससे क्या होगा, आपकी कंपनी का Financial Year तो बन जाएगा लेकिन जो इस साल के क्लोजिंग होंगे वो नेक्स्ट ईयर ओपनिंग के अंदर कन्वर्ट नहीं होंगे। तो कई सारे ऐसे भी हमारे क्लाइंट होते हैं जो कहते हैं सर हमारा काम रुक जाएगा अगर आपने इस तरीके से इसको लगाया तो। हम चाहते हैं कि हमारा Financial Year बन जाए और जब हमें आगे समय मिलेगा तो हम अपने बैलेंस को कैरी फॉरवर्ड कर लेंगे। तो उस केस में आपको क्रिएट New Financial Year पर क्लिक करना है। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप किस पर क्लिक कर दें, स्टार्ट बटन पर क्लिक कर दें। और जैसे ही आप स्टार्ट बटन पर क्लिक करेंगे आपका Financial Year स्टार्ट होना शुरू हो जाएगा। देखिए हमारा Financial Year बन गया। जब आपके सामने Financial Year बन जाएगा तो यहाँ पर आपको एक मैसेज मिलेगा, चेंज Financial Year सक्सेसफुली। अब आपको सिंपली ओके बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो आपका Financial Year अभी 21-22 आ रहा था, अब वो आपको Financial Year मिलेगा 22-23। इसके बाद अगर आपका Financial Year चेंज हो जाता है और आपको देखना है क्या कोई मिसमैच आया है, कोई ऐसा बैलेंस जो पिछले ईयर में कुछ और था और इस ईयर में कुछ और है, अगर आपको वो पता करना है तो उसके लिए आपको जाना होगा डिस्प्ले। डिस्प्ले के बाद मिलेगा ट्रायल बैलेंस, और ट्रायल बैलेंस के अंदर आपको एक टॉपिक मिलेगा जिसका नाम होता है ओप-, आपको यहाँ पे एक टॉपिक मिलेगा जिसका नाम है opening trial mismatch from previous year. आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है और जैसे ही आप इस पर एंटर मार के ओके करोगे तो जो भी आपके डिफरेंसेस होंगे वो आपके सामने आ जाएंगे। हमारे केस में कोई डिफरेंसेस नहीं है तो यहाँ पर डिफरेंस शो नहीं हुए। अगर कोई डिफरेंस होता तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा। अगर आपको किसी एक पार्टी का मल्टीपल ईयर का data देखना है तो आप उसे किस तरीके से देख सकते हैं, उसके लिए आपको सिंपली अपने कीबोर्ड से ऑल्ट के साथ एल बटन दबाना है। उसके बाद जो भी आपकी पार्टी का नाम होगा यहाँ से अपनी पार्टी का नाम टाइप कर देंगे और सिंपली यहाँ पर जिस भी साल से आप अपना data देखना चाहते हो आपको यहाँ पर वो साल टाइप करना है। आपको एंडिंग डेट टाइप करनी है। मैंने कहा एंडिंग डेट 1/4/2022 से 1/4/2018 से, और सिंपली आपको ओके बटन पर क्लिक करना। और जैसे ही आप ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो भी आपके मल्टीपल ईयर का data होगा वो आपको यहाँ पर शो हो जाएगा। तो आप इस तरीके से Busy SOFTWARE के अंदर एक बार में मल्टीपल ईयर का data देख सकते हैं, बस आपको स्टार्टिंग डेट देनी होगी। लेकिन अगर आप में से कोई चाहता है कि सर हमें अपनी कंपनी का क्या करना है, ओपनिंग बैलेंस चेंज करना है। जैसे मान लो मेरा 1/4/2022 को कैश बैलेंस है दो लाख चार हजार सात सौ अठहत्तर रुपए। मैं चाहता हूं कि सर मुझे इसका ओपनिंग बैलेंस 1,98,000 करना है, तो आप क्या करोगे, आप सबसे पहले ऑल्ट प्लस एल करोगे, उस पार्टी के नाम को टाइप करोगे और सिंपली आप ऑल्ट प्लस एम दबा के उसे मॉडिफाई कर दोगे। लेकिन जब आप मॉडिफाई करने के बाद ओपनिंग बैलेंस में चेंज करने जाओगे तो वहां पर आपको चेंज नहीं होगा, क्योंकि ऐसा इसलिए होता है कि अगर आपकी कंपनी में एक से ज्यादा Financial Year हैं तब आप स्टार्टिंग वाले Financial Year के अंदर तो चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद जो Financial Year बने उसके अंदर आप चेंज नहीं कर सकते, क्योंकि जो भी ये बैलेंस है पीछे से कैरी फॉरवर्ड होकर आ रहा है। तो आपको पहले पीछे चेंज करना पड़ेगा अपने प्रीवियस Financial Year में, उसके बाद यहाँ पर ये automatic चेंज हो जाएगा। जैसे मान लो मेरी एक छह हजार रुपए की एंट्री कोई रह गई, अब मुझे उस एंट्री को अपने previous year में करना है, तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, दोबारा एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर आऊंगा, चेंज Financial Year पे जाऊंगा और यहाँ पर अपने कीबोर्ड से 1/4/2021 पर क्लिक कर दूंगा, या फिर मैं अपने कीबोर्ड से एफ इलेवन बटन भी प्रेस कर सकता हूँ। इसके लिए मैंने सिंपली एंटर मारा। अब आपको ओके बटन पर क्लिक करना है।
जैसे ही आप ओके बटन पर क्लिक करेंगे आपका Financial Year चेंज हो जाएगा और आप अपने पुराने Financial Year में आ जाएंगे। इसके बाद अब मुझे एक एंट्री करनी है तो मैं सिंपली payment पे जाऊंगा। Payment के बाद मैंने 31 मार्च को एंट्री करनी है तो मैंने यहाँ पर 31 मार्च लिखा, क्या टाइप कर दिया, कन्वेंस मान लो चार हजार रुपए का, तो मैंने यहाँ पर चार हजार रुपए टाइप कर दिए। पार्टी का भी कैश बैलेंस कितना है, दो लाख दो हजार, और जैसे ही इंटर मारा अब इसका बैलेंस कितना रह गया, एक लाख अट्ठानवे हजार। और सिंपली आप इसे इंटर मार के सेव कर दो। अब मैं चाहता हूं कि जो भी मेरा इस कंपनी का कैश का क्लोजिंग है वो next year में अपडेट हो जाए, तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, एडमिनिस्ट्रेशन में आना है, चेंज Financial Year पे जाना है और आपको सिंपली Financial Year एक चार दो हजार बाईस पर क्लिक करना। जैसे ही आप एक चार दो हजार बाईस पर क्लिक करेंगे अगेन आपके पास एक मैसेज आएगा जिसमें पूछेगा are you going to change Financial Year, मैंने कहा यस करना चाहता हूँ। क्या आप बैलेंस को अपडेट करना चाहते हैं, मैंने कहा बैलेंस को अपडेट भी करना चाहता हूँ, तो मैंने यस बटन पर क्लिक किया। और उसके बाद ये पूछ रहा है कि आप जो बैलेंस को अपडेट करेंगे उसमें सभी मास्टर को अपडेट करेंगे या फिर न्यू एंड चेंज मास्टर को। अगर आपने पुराने ईयर में जाकर कोई भी चेंजेस किए हैं और आप चाहते हो वो हमारी नई Financial Year में आ जाए, तो उसके लिए आपको simply new and change master पर क्लिक करना है। और जैसे ही आप न्यू एंड चेंज मास्टर पर क्लिक करेंगे दोबारा आपके सामने वही विंडो आएगी और अगेन आपको स्टार्ट बटन पर क्लिक करना है। अगर आपने सपोज that किसी पार्टी के मास्टर को अपडेट किया, जैसे उसका एड्रेस, उसका फोन नंबर, और आप चाहते हो वो नए Financial Year में आ जाए, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है, carry account full detail, carry item full detail और सिंपली स्टार्ट बटन पर क्लिक करें। और जैसे ही आप स्टार्ट बटन पर क्लिक करोगे तो जो भी आपने पार्टी या जो भी एंट्री करी होगी उसका अपडेट आपके नए Financial Year में आ जाएगा। इसके बाद आपको सिंपली ओके बटन पर क्लिक करना और अगेन अगर आप कैश का लेजर देखेंगे तो अब आपका बैलेंस एक लाख अट्ठानवे हजार हो गया। अगर सपोज that आपने जो Financial Year बनाया वो आपसे गलत बन गया और आप उस Financial Year को डिलीट करना चाहते हो तो आप उसे किस तरीके से कर सकते हो। उसके लिए आपको सिंपल क्लोज कंपनी पर जाना है। क्लोज कंपनी के बाद आपको यहाँ से मिलेगा डिलीट कंपनी या फिर सिंगल Financial Year. आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो जो भी आपकी कंपनी का नाम होगा वो सिलेक्ट करना है, उसका पासवर्ड यूजर टाइप करना है और उसके बाद ओके बटन पर क्लिक करना है। और जैसे ही आप ओके बटन पर क्लिक करोगे आपके सामने यहाँ पर एक और मैसेज आ जाएगा जिसपे लिखा होगा कंप्लीट कंपनी या फिर सिंगल Financial Year. हमने सिंगल Financial Year पर क्लिक किया और जैसे ही हमने सिंगल Financial Year पर क्लिक किया ये हमसे पूछ रहा है कि अब आपको कौन सा Financial Year डिलीट करना है। तो जो भी आपको Financial Year डिलीट करना है वो आप यहाँ से अपने Financial Year को डिलीट कर सकते हैं।
इसके साथ साथ आप कहते हैं नहीं सर मुझे कंपनी को डिलीट नहीं करना, जो इस कंपनी के अंदर पाँच साल का data है इसमें मुझे एक चार दो हजार बाईस की data को अलग करना है, मैं उससे अब अलग तरीके से काम करना चाहता हूँ, तो उसके लिए चाहता हूँ, या सर मैं उसके ओपनिंग बैलेंस को अपडेट करना चाहता हूँ, तो मुझे एक चार दो हजार बाईस की data को अलग करना है। अगर आप लोग भी चाहते हैं कि मुझे अपनी कंपनी को Financial Year वाइज अलग-अलग करनी है तो उसके लिए आपको सिंपली क्या करना होगा, स्प्लिट Financial Year पर आना होगा। स्प्लिट Financial Year पर आकर आपको इस पर क्लिक करना है, अपनी कंपनी को सिलेक्ट करना है, जो भी आपका यूजर नेम पासवर्ड होगा आपको यहाँ से वो टाइप कर देना और इंटर मार के ओके कर देना। और जैसे ही आप इंटर मार के ओके करेंगे आपका Financial Year क्या हो जाएगा, अलग-अलग हो जाएगा। उसके बाद आपके सामने एक मैसेज आएगा स्प्लिट सिंगल Financial Year, और साथ साथ पूछेगा आपको कौन सा फाइनेंशियल अलग करना है, तो मैंने कहा एक चार दो हजार बाईस वाला अलग करना है। और नीचे आपको यहाँ पर एक मैसेज मिलेगा after splitting delete above financial year from source company की अगर आप चाहते हो कि जो आपकी मेन कंपनी है वहां से वो Financial Year डिलीट होके एक नई कंपनी में कन्वर्ट हो जाए तो आपको इस पर क्लिक करना है। और आप चाहते हो कि मेरी पुरानी वाली कंपनी में भी एक चार दो हजार बाईस का data रहे और एक अलग से बन जाए, मतलब एक कॉपी बन जाए, तब इस पर अनटिक कर देना। लेकिन मैं चाहता हूं मेरी कंपनी का एक चार दो हजार बाईस का data अलग हो जाए, तो मैंने इस पर क्लिक किया। इसके बाद सिंपली स्प्लिट बटन पर क्लिक किया और यस कर दिया। और जैसे ही मैंने यस बटन पर क्लिक किया तो अब आप देख सकते हैं कि जो भी मेरी कंपनी का एक, अ, Financial Year होता है वो सेपरेटली क्रिएट होकर मेरे सामने आ गया, जिसका नाम है बाईस तेईस। तो आप इस तरीके से अपनी कंपनी का Financial Year को स्प्लिट भी कर सकते हैं।